Welcome my dear students. तो आज के इस वीडियो में लेकर आ गया हूँ छत्तीसगढ़ ओपन स्कूल कक्षा दसवीं विषय गृह विज्ञान यानी कि HOME SCIENCE के पेपर का संपूर्ण हल। इसमें मैं आपको उसके प्रश्न क्रमांक एक से लेकर प्रश्न क्रमांक उन्नीस तक सभी प्रश्नों के उत्तर बताने वाला हूँ, यानी कि फुल सॉल्यूशन आपको मिलेगा। बिल्कुल आपको यदि आप इसका आंसर लिख लें तो आपको पूरे में से पूरे अंक मिलेंगे। तो आप इस वीडियो के लिए जो नीचे लाइक बटन दिख रहा है आप उसे अभी से दबा दीजिए। और यदि आपको अदर सब्जेक्ट का वीडियो को सॉल्यूशन चाहिए तो आपको उन सॉल्यूशन के वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएँगे, आप उन्हें जाकर देख सकते हैं। तो आइए हम वीडियो, वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको खंड आ में प्रश्न क्रमांक एक के आ में आपको बहुविकल्पी प्रश्न दिए गए। तो देखिए इसके पहले का उत्तर आएगा उपयुक्त सभी, दूसरे का उत्तर आएगा उबालना, तीसरे का उत्तर आएगा भस्मीकरण, चौथे का उत्तर आएगा भारी वजन एवं मोटा, पांचवें का उत्तर आएगा स्वच्छ वायु के संचरण के लिए। अब देखिए बाद में आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है। तो देखिए यहाँ पर पहले का उत्तर आएगा तीन, दूसरे का उत्तर आएगा युग्मनज, तीसरे का उत्तर आएगा अभद्र, चौथे का उत्तर आएगा उन्नीस सौ छियासी और पांचवें का उत्तर आएगा डी। अब देखिए सात नंबर वाले में आपको सत्य या असत्य लिखना है। तो देखिए यहाँ पर पहला, दूसरा और पांचवा का जो कथन है वह असत्य होंगे और तीसरा और चौथा कथन सत्य होंगे। तो ये आपके सभी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों के सॉल्यूशन हो गए। आइए हम बढ़ते हैं इनके आगे वाले प्रश्नों की तरफ।
क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स? तो पाँच सेकंड में डाउटनट के साथ करो उन्हें आउट। बस अपने सवाल की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत video solution पाओ। फिर चाहे आपका सवाल फिजिक्स, केमिस्ट्री, Maths, Biology का हो, CBSE, UP, Bihar, Madhya Pradesh या अन्य स्टेट बोर्ड का हो, यहाँ तक कि कक्षा छह से बारहवीं IIT-JEE, NEET का सवाल हो, सभी सवालों का video solution बस पाँच सेकंड में मिलेंगे आपको डाउटनट ऐप पर। इसके साथ ही डाउटनट पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes, वो भी इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ा जा रहा है। तो आज ही इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और डाउटनट ऐप इंस्टॉल कीजिए।
इसका देखिए प्रश्न क्रमांक दो में आपको गृह विज्ञान के प्रमुख दो घटकों के नाम लिखना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी घटक के नाम लिख दिया हूँ, आप किन्हीं भी किन्हीं दो घटकों को लिख सकते हैं। देखिए आहार तथा पोषण, संसाधन प्रबंधन, वस्त्र तथा सूत विज्ञान, मानव विकास, शिक्षा तथा विस्तार, इनमें से आप किन्हीं भी दो घटक को यहाँ पर लिख सकते हैं आंसर में। अब देखिए तीसरा मैं आपको प्रश्न दिया है, भोजन में पौष्टिक तत्वों के संवर्धन की कोई दो विधियाँ लिखिए। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने विधि लिखी है, है ना। पहली विधि आपको दी है फल एवं सब्जी को ताज़े ही प्रयोग में लेवे या फिर उन्हें रेफ्रिजरेटर या ठंडे स्थानों पर संग्रहित करें। दूसरा, जो खाद्य पदार्थ कच्चे रूप में प्रयोग में लाए जा सके उन्हें कच्चा ही खाए, है ना। ये आप इतना आंसर लिख लेंगे पूरा का पूरा। आप वीडियो को पोस्ट करके आंसर लिख सकते हैं या फिर आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके बाद देखिए चौथा आपको प्रश्न दिया है स्वस्थ रहने के लिए दो उपाय बताइए। तो देखिए यहाँ पर मैंने है ना सारे उपाय बता दिया हूँ, है ना। तो आप किन्हीं भी दो उपाय को लिख सकते हैं, चाहे तो आप इनकी डिटेल भी कर सकते हैं, अपने मन के हिसाब से लिख सकते हैं ना। आप किन्हीं भी दो उपाय को यहाँ पर लिख लीजिएगा।
जैसे कि पर्याप्त नींद अवश्य ले, तो आप अपने हिसाब जमा कर ले सकते हैं कि हमारे जीवन में, है ना, नींद का होना बहुत ज़रूरी है। हमें नींद अच्छे से लेनी चाहिए, कम से कम हमें सात आठ घंटे सोना चाहिए। फिर जैसे कि संतुलित डाइट वाला पॉइंट है तो इसमें आपको लिखना चाहिए हमारे जीवन में संतुलित डाइट का बहुत महत्व है। यदि हम ऊटपटांग खाएँगे तो हमारे शरीर के लिए अच्छा नहीं होगा, इसलिए हमें, है ना, संतुलित डाइट का सेवन करना चाहिए। इस प्रकार से आप डिटेल भी कर सकते हैं। अब देखिए पांचवा प्रश्न आपको दिया है, कपड़ों से दाग हटाने की दो पद्धतियाँ लिखी। तो देखिए यहाँ पर आंसर है, दाग पर नीम, आप पहला पॉइंट डालकर लिखेंगे, दाग पर नींबू का रस तथा नमक को रगड़े। फिर दूसरा पॉइंट आप लिख देंगे, गुनगुने पानी तथा साबुन के घोल में डुबाए, जैसे कि, है ना। तो इस प्रकार से आप, आप आंसर लिख देंगे। अब देखिए छठवां क्वेश्चन आपको दिया है, संसाधन कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए संसाधन यहाँ पर तीन प्रकार के होते, होते हैं। पहला पॉइंट आप डालकर लिखेंगे प्राकृतिक संसाधन, दूसरा पॉइंट आप डालकर लिखेंगे मानव निर्मित संसाधन, और तीसरा पॉइंट आप डालकर लिखेंगे मानव संसाधन। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए सातवां प्रश्न आपको दिया है, गर्भावस्था के कोई दो लक्षण लिखिए। तो देखिए यहाँ पर सारे लक्षण लिख दिए गए हैं, आप किन्हीं भी दो लक्षण को लिख सकते हैं। अब देखिए आठवां प्रश्न आपको दिया है, भोजन संरक्षण के महत्व लिखिए कोई तीन। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने आंसर है भोजन संरक्षण का महत्व। तो आप इस प्रकार से आप डिटेल, डिटेल कर लेंगे। पहला पॉइंट, संरक्षण अतिरिक्त उत्पादन की व्यवस्था करती है, करता है, है ना। इस प्रकार से यहाँ पर आप आंसर लिखेंगे। इनकी डिटेल बड़ी लिखी गई तो आप इनकी डिटेल को अपने हिसाब से छोटा भी कर सकते हैं, यानी कि आप मेन मेन लाइन को लिख सकते हैं। जो लग रहा है कि आपको मेन लाइन है उसको आप लिख सकते हैं, और जो लग रहा है कि व्यर्थ है आप उसे नहीं लिख सकते, है ना। तो इस प्रकार से आप डिटेल को छोटे करके भी लिख सकते हैं। फिर देखिए दूसरा पॉइंट है, संरक्षण से हमारे भोजन में विविधता आती है। फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे ये। फिर तीसरा, संरक्षित भोजन को उन स्थानों पर भेजना इन्हें जहां इन्हें उगाया नहीं जाता। फिर आप इसकी डिटेल भी कर लेंगे। अब देखिए नौवां प्रश्न आपको दिया है, विकास को प्रभावित करने वाले किन्हीं तीन कारकों का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर देखिए आंसर है विकास को प्रभावित करने वाले कारक। तो पहला पॉइंट आपको दिया है आनुवांशिकता तथा वातावरण दोनों प्रभावपूर्ण कारक है। तो फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे। फिर देखिए ये पहला पॉइंट आपका पोषण, फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे। दूसरा पॉइंट आरंभिक उत्प्रेरक, फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे।
है ना, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए दसवां प्रश्न आपको दिया है मूल्य तथा नैतिकता का अर्थ बताइए। तो देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले दिया है मूल्य की परिभाषा। तो देखिए मूल्य शब्द से तात्पर्य किसी भौतिक वस्तु अथवा मानसिक अवस्था के उस गुण से है जिसके द्वारा मनुष्य के किसी उद्देश्य अथवा लक्ष्य की पूर्ति होती है। अब ये देखिए नैतिकता का अर्थ यहाँ पर ये आपके सामने नैतिकता की परिभाषा है। अब देखिए प्रश्न क्रमांक ग्यारह, श्रम किसे कहते हैं एवं श्रम की गरिमा समझाइए। तो देखिए यहाँ पर इसका आंसर, श्रम का अर्थ है तन मन से किसी कार्य को पूरा करने के लिए प्रयत्नशील होना। जिस व्यक्ति ने परिश्रम के बल पर आगे बढ़ने की चेष्टा की, वे निरंतर आगे बढ़ा। मानव जीवन की उन्नति का मुख्य साधन परिश्रम है। जो मनुष्य जितना अधिक परिश्रम करता है उसे जीवन में उतनी अधिक सफलता मिलती है। बारह प्रश्न है आपका, उपभोक्ता के अधिकार लिखिए कोई तीन, किन्हीं तीन आपको उपभोक्ता के अधिकार लिखना है। तो देखिए यहाँ पर उपभोक्ता के अधिकार, पहला जीवन एवं संपत्ति के लिए घातक पदार्थों या सेवाओं की बिक्री से बचाव का अधिकार, दूसरा उपभोक्ता पदार्थों एवं सेवाओं का मूल्य, है ना। इस प्रकार से यहाँ पर आप तीन अधिकारों को लिख लेंगे, है ना। सारे अधिकार मैंने यहाँ पर लिख दिया हूँ, किन्हीं तीन अधिकार को आप लिख लीजिएगा। अब देखिए अगला प्रश्न आपका तेरह प्रश्न, मानकीकृत चिन्ह किसे कहते हैं, किन्हीं दो चिन्हों के नाम बताइए। तो देखिए मानकीकृत चिन्ह को हम ट्रेडमार्क भी कहते हैं। तो देखिए ये आपकी, है ना, ये आपकी परिभाषा पहले भाग का आंसर। आप वीडियो को पोस्ट करके आंसर लिखते आइए, फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर उसका अगला भाग था कि ट्रेडमार्क के प्रकार बताइए। तो देखिए यहाँ पर मानकीकृत चिन्ह या फिर ट्रेडमार्क के प्रकार, पहला जेनरिक मार्क, दूसरा विरोधोत्तेजक मार्क। किन्हीं दो प्रकार को आपको लिखना। तो देखिए ये तीन दिए, आप किन्हीं दो प्रकार को लिख लीजिएगा या फिर तीनों को आप लिख लीजिएगा। अब देखिए चौदहवां प्रश्न आपको दिया है, जल प्रदूषण के कुछ चार स्रोतों का समझाइए। तो देखिए यहाँ पर पहला पॉइंट आप लिख लीजिएगा घरेलू बहिस्राव। तो इस प्रकार से आप, है ना, यहाँ पर इसकी डिटेल कर लीजिएगा। डिटेल, डिटेल को आप अपने हिसाब से छोटा भी कर सकते हैं, काट छाट अपने हिसाब से यहाँ पर कर सकते हैं। फिर यहाँ पर देखिए आप, है ना, सीरियल नंबर डालिए दो, फिर आप लिखेंगे ऊष्म तथा ऊष्मीय या तापीय प्रदूषण, फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे। फिर तीसरा पॉइंट डालेंगे आप तेलीय प्रदूषण, फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे।
फिर अगला चौथे चौथे नंबर पॉइंट आप डालेंगे रेडियो एक्टिव अपशिष्ट एवं अपवाद, और फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे। अब देखिए पंद्रहवा का अथवा आपको प्रश्न दिया है, समय नियोजन करने के कुछ चार लाभ बताइए। तो यहाँ पर देखिए समय नियोजन करने के चार लाभ, हम पहला पॉइंट आप डाल के लिखेंगे तनाव के स्तर में कमी, फिर आप उसकी डिटेल करेंगे। फिर दूसरा पॉइंट आप डालेंगे आपको कार्य पर ध्यान केंद्रित करने की अनुमति देता है, और ये आप उसकी डिटेल कर लेंगे। फिर तीसरा पॉइंट आप डालेंगे झिझक कम करें, फिर आप उसकी डिटेल करेंगे। फिर चौथा पॉइंट आप डालेंगे आत्मविश्वास हासिल करें, फिर आप उसकी डिटेल करेंगे। तो आपका पंद्रहवें प्रश्न का आंसर हो जाएगा। अब देखिए सोलह प्रश्न आपको दिया है कार्बोहाइड्रेट के स्रोत एवं कार्बोहाइड्रेट के कार्य लिखिए। तो देखिए यहाँ पर पहले भाग का आंसर कार्बोहाइड्रेट के स्रोत, तो आप यहाँ पर स्रोतों को लिख देंगे। पहला बेतसार, दूसरा चीनी, तीसरा सेलुलोज। अब ये देखिए आगे है कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख कार्य। देखिए यहाँ पर कार्बोज लिखा है, ये थोड़ा शब्द एक गलत हो गया, तो आप यहाँ पर लिखेंगे कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। और यहाँ आप यहाँ पर कार्य लिख लेंगे। पहला पॉइंट आप लिखेंगे ऊर्जा प्रदायक, फिर आप उसकी डिटेल कर लेंगे। फिर दूसरा पॉइंट आप लिखेंगे प्रोटीन बचाने वाले कार्य और उसकी डिटेल कर लेंगे। तीसरा पॉइंट आप लिखेंगे भोजन में स्वाद और उसकी आप ये डिटेल कर लेंगे। चौथा पॉइंट वसा का पूर्ण अपचन पॉइंट आप डालेंगे और आप उसकी डिटेल कर लेंगे। अब देखिए सत्रहवां का अधवा प्रश्न आपको दिया है, विकास के सिद्धांत लिखिए, किन्हीं पांच आपको विकास के सिद्धांत लिखना है। तो यहाँ पर देखिए आंसर, विकास के मुख्य सिद्धांत हैं निम्नलिखित है। पहला पॉइंट आप डालेंगे भिन्नता का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ डिफरेंस, और आप उसकी डिटेल कर लेंगे। दूसरा पॉइंट आप डालेंगे विकास की दिशा का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ डेवलपमेंट डायरेक्शन, और आप उसकी डिटेल कर लेंगे।
तीसरा पॉइंट आप डालेंगे व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत और आप उसकी डिटेल कर लेंगे। चौथा पॉइंट आप डालेंगे सर्कुलर डेवलपमेंट और आप उसकी डिटेल कर लेंगे। पांचवा पॉइंट आप डालेंगे विकास दर में अंतर का सिद्धांत, theory of difference in growth rate और आप उसकी डिटेल कर लेंगे। अब देखिए अठारह प्रश्न आपको दिया है, कपड़ों से निम्न पुराने दागों को हटाने की पद्धति लिखिए, तो आप उत्तर डालेंगे। यहाँ पर आप कॉलम बनाएंगे तीन, एक तरफ दाग, दूसरे तरफ सफ़ेद सूती कपड़े, तीसरी तरफ रंगीन सूती कपड़े। तो यहाँ पर आपको पहले दाग दिया है चाय का, तो देखिए उनको हटाने की यहाँ पर पद्धति लिखी है। सफ़ेद सूती कपड़े से में के लिए हम क्या करेंगे, दाग के ऊपर गर्म पानी डालेंगे और रंगीन सूती कपड़े के लिए आप पानी व बोरेक्स के मिश्रण में डुबा कर रख देंगे। और यदि पुराने दाग है तो पुराने दाग के लिए आप निम्नलिखित यहाँ पर विधि लिखी गई है उसको आप अपनाएंगे। इस प्रकार से आप यहाँ पर आंसर लिख लेंगे। फिर दूसरा आपको दाग दिया है हीना यानी कि मेहंदी का, तो नए दाग और पुराने दाग के लिए आप इस प्रकार यहाँ पर विधि को अपनाएंगे। फिर तीसरा दाग आपको दिया था रक्त का, तो नए दाग के लिए आप इस प्रकार की विधि को अपनाएंगे। दस का दस आप सटीक यहाँ पर लिख लीजिएगा, है ना। और फिर पुराने दाग के लिए आप यहाँ पर ये लिखेंगे। अब देखिए आखिरी प्रश्न आपका प्रश्न क्रमांक उन्नीस का अथवा प्राथमिक उपचार किसे कहते हैं, प्राथमिक उपचार के कोई चार नियम लिखिए। तो देखिए यहाँ पर आपकी दी गई है सबसे पहले प्राथमिक उपचार की परिभाषा, आप हेडिंग डालेंगे प्राथमिक उपचार और आप यहाँ पर इसकी ये परिभाषा लिखेंगे। तो आपका हो गया पहले भाग का आंसर। अब आपका दिया था कि प्राथमिक, प्राथमिक उपचार के चार नियम लिखिए, तो देखिए यहाँ पर प्राथमिक उपचार या फिर चिकित्सा के सिद्धांत अथवा नियम, तो आप यहाँ पर नियम डाल लीजिएगा कि प्राथमिक उपचार के नियम आप हेडिंग डालेंगे और आप यहाँ पर डिटेल करेंगे। पहला पॉइंट आप डालेंगे रोगी की अवस्था का अनुमान और ये डिटेल आप करेंगे। दूसरा पॉइंट आप डालेंगे चिकित्सक से संपर्क और आप उसकी डिटेल करेंगे।
आप ये UP board solutions dot com मत लिखना है ना, इसको आपको नहीं लिखना है। तीसरा पॉइंट आप डालेंगे सहायता की सीमा और आप उसकी डिटेल करेंगे। चौथा, सांत्वना देना व धैर्य बांधना और उसकी डिटेल करेंगे। और पांचवा, कृत्रिम शोषण की सहायता और आप उसकी डिटेल कर लेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको CG open school class tenth home science paper का मैंने आपको full solution बता दिया हूँ। उम्मीद आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक दबा देना। और मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में। लिंक में आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको other subject के सॉल्यूशन की लिंक भी दे दी गई है, आप उन्हें जाकर देख सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।